पिज्जा किसे पसंद नहीं है, चाहे वो अमीर हो या गरीब, लेकिन गरीबों को पिज्जा मिलता कहाँ है? ऐसे ही विष्णु को पिज्जा खाने का बड़ा शौक था। उसने 18 साल की उम्र में पहली बार पिज्जा देखा था। विष्णु गाँव का गरीब लड़का था और 18 साल की उम्र में पहली बार पढ़ाई करने के लिए गाँव से शहर आया था। पहले तो शहर की स्पीड और रास्तों से उसे बड़ा डर लगने लगा।
ये शहर के लोग इतनी जल्दी में क्यों रहते हैं? गाड़ियाँ कितनी तेज़ी से निकलती हैं यहाँ। हमेशा चौकन्ना रहना पड़ता है। यहाँ तो मेरे लिए जीना बड़ा मुश्किल हो जाएगा।
वो गाँव से ही अपनी ड्रेस लाया था, कुर्ता और पजामा। कुर्ता पजामा पहनकर ही वो पहले दिन कॉलेज चला गया और देखा कॉलेज के बाकी लड़के और लड़कियाँ जीन्स और छोटे छोटे मॉडर्न कपड़े पहनकर आए हैं।
यहाँ तो सब कुछ बड़ा मॉडर्न है। यहाँ मुझे देखकर सब लोग हंस कैसे रहे हैं?
सच में विष्णु को देखकर सभी हंस रहे थे। अरे देख देख, उस लड़के को देख, कैसे कुर्ता पजामा पहनकर कॉलेज आया है। <laughs> गाँव से आया है पक्का, गवार है गवार। <laughs> विष्णु चुपचाप क्लासरूम में घुस गया और एक लड़के के पास जाकर बैठ गया।
हेलो, मेरा नाम अभिनव है। अ, मेरा नाम विष्णु है। मैं गाँव से आया हूँ। हाँ तुम्हें देखकर पता चल रहा है।
क्लास शुरू हो गई। पढ़ाई खत्म होने के बाद सबको भूख लग गई। एक लड़की अभिनव के पास आई और बोली, चल अभिनव, खाना खाते हैं।
हाँ चल। विष्णु तू भी चल हमारे साथ। अब हाँ हाँ चलो चलो। मुझे भी भूख लगी है। दाल चावल खाते हैं।
ये सुनकर पायल ज़ोर से हंस पड़ी। <laughs> कॉलेज में दाल चावल कौन खाता है गवार?
पायल ऐसे मत बोलो। बेचारा ऐसे ही घबराया हुआ है।
तो फिर कैसे बोलूँ? कुर्ते पजामे में गवार लग रहा है ये। ये हमारे साथ जाएगा तो मैं नहीं जाने वाली हूँ खाने।
पायल ऐसे किसी का मज़ाक उड़ाना अच्छी बात नहीं है।
तो ज़्यादा ज्ञान मत दे। तुझे शौक है तो तू इसके साथ खाने के लिए जा। मैं किसी और के साथ चली जाऊँगी। चाहने वालों की कमी नहीं है। तेवर दिखाकर पायल चली गई। अभिनव ने विष्णु से कहा।
विष्णु तुम बुरा मत मानना। शहर के लोग ऐसे ही होते हैं। अ, नहीं नहीं हम गाँव से हैं। सुनना तो पड़ेगा ही। अ, चलो खाना खाते हैं। चल आज मैं तुझे एक अच्छी चीज़ खिलाऊँगा।
अभिनव विष्णु को पिज्जा शॉप में ले गया। विष्णु ने कहा।
अब जो भी खिलाना है खिलाओ लेकिन अंडा मछली और मांस मत खिला देना भैया। हम शुद्ध शाकाहारी हैं। चिंता मत कर भाई यहाँ वेज भी मिलता है। भैया दो पनीर पिज्जा देना।
दुकानदार ने दो पनीर पिज्जा दिया। विष्णु ने ऐसी चीज़ कभी देखी ही नहीं थी।
अरे बाप रे इतनी बड़ी गोल रोटी। <laughs> हाँ मेरे भाई इसे पिज्जा कहते हैं। पिज्जा लेकिन हुआ तो वही ना आटे की रोटी के ऊपर पनीर की सब्ज़ी। <laughs> हाँ बात तो सच है। जो भी है खाकर देख कैसा लगता है।
विष्णु ने पहला बाइट लिया और ऐसा लगा कि वो स्वर्ग में पहुँच गया।
अरे वाह भैया, ये पिज्जा तो बड़ा ही स्वादिष्ट है। मैंने पहले ये कभी नहीं खाया। <laughs> खाएगा कैसे? गाँव में ये सब मिलता क्या है? बात तो सही है मेरे भाई, शहर में ही मिलता है ये सब। इसीलिए तो लोग शहर को इतना पसंद करते हैं। गाँव भी बुरा नहीं है। वैसे मेरा असली घर गाँव में ही है, लेकिन मैं बचपन से शहर में ही रहता हूँ। पायल मेरी बेस्ट फ्रेंड है और इस कॉलेज की सबसे सुंदर लड़की भी है, इसीलिए उसे इतना घमंड है। जो भी हो, मैं तो अब से हर रोज पिज्जा ही खाने वाला हूँ।
विष्णु को पिज्जा बहुत अच्छा लगा। वो और अभिनव बहुत अच्छे दोस्त बन गए। उसके बाद हर रोज कॉलेज के बाद वो दोनों पिज्जा खाने लगे। हर रोज तरह तरह के पिज्जा खाते खाते विष्णु पिज्जा का एक्सपर्ट बन गया। एक दिन कॉलेज के बाद अभिनव ने कहा,
विष्णु, चल पिज्जा खा के आते हैं। हाँ तो चल मेरे हॉस्टल में, मैं बनाकर खिलाता हूँ। तूने बनाना भी सीख लिया। हाँ मेरे भाई, सब कुछ सीख लिया।
समय के साथ साथ विष्णु शहरी तौर तरीके भी सीख रहा था। शहर के लोगों के जैसे बात भी करने लगा था। वो अभिनव को लेकर अपने हॉस्टल रूम में गया और आटा गूंद कर उसने पहले पिज्जा का बेस बनाया। उसके बाद उसके ऊपर टमाटर का पेस्ट लगाया। उसके ऊपर मशरूम, पनीर, कांदा और शिमला मिर्च डालकर कढ़ाई में ही बेक करने के लिए छोड़ दिया। एक घंटे बाद पिज्जा बनकर तैयार हो गया। अभिनव ने विष्णु का बनाया हुआ पिज्जा खाया और वो हैरान रह गया।
वाह मेरे भाई, तूने तो कमाल कर दिया। दुकान से भी अच्छा पिज्जा बनाया तूने। बचपन से ही माँ से खाना बनाना सीखा हूँ। <laughs> कुछ तो काम आ रहा है अभी। भाई मेरे पास एक आइडिया है। ये सब पढ़ाई वढ़ाई मेरी बस की बात नहीं है। मुझे बिज़नेस करना है। कल कॉलेज में कल्चरल फेस्टिवल है। वहाँ हम दोनों पिज्जे का स्टॉल लगाते हैं। मस्त कमाई होगी। हाँ हाँ चल चल। मुझे कोई ऐतराज नहीं है।
अगले दिन दोनों ने कॉलेज में पिज्जा का स्टॉल लगा दिया और धड़ाधड़ पिज्जा बिकने लगा। तभी वहाँ पायल आई। अरे वाह अभिनव, तू भी इस देहाती के साथ रह के देहाती बन गया। गरीबों की तरह स्टॉल लगाए है।
कोई भी काम छोटा नहीं होता पायल।
पिज्जा बनाना कोई बड़ा काम भी नहीं है। <laughs> पिज्जा बेचकर कितना ही कमा लोगे तुम दोनों। छोटे लोग, छोटी सोच। अब विष्णु ने जवाब दिया।
अरे ओ मैडम, क्या छोटा छोटा लगा रखा है, है? अरे देखना मैं दुनिया का सबसे बड़ा पिज्जा बनाऊँगा हाँ।
<laughs> दुनिया का सबसे बड़ा पिज्जा। <laughs> अगर तुमने ये करके दिखाया तो मैं पूरे कॉलेज के सामने तुम्हारा पैर पकड़कर माफ़ी मांग लूँगी।
ठीक है, गाँव का लड़का हूँ मैडम हाँ। सरल हूँ लेकिन जिद्दी भी हूँ। अब देखो आगे आगे होता क्या है हाँ।
विष्णु और अभिनव रात को हॉस्टल आए।
यार विष्णु, तूने चैलेंज तो कर दिया, लेकिन यहाँ दुनिया का सबसे बड़ा पिज्जा बनाएगा कैसे? यहाँ नहीं, अरे यहाँ लोगों का मन छोटा है यार। बड़ा काम करने के लिए हमें ऐसी जगह जाना होगा जहाँ लोगों का मन भी बड़ा हो। मेरा गाँव, <laughs> ये हुई ना बात।
अगले दिन विष्णु अभिनव को लेकर अपने गाँव चला गया और लोगों से सबसे बड़ा पिज्जा बनाने के बारे में कहा। गाँव के लोग उसकी मदद करने के लिए एक ही बार में राज़ी हो गए और विष्णु ने काम शुरू कर दिया।
गाँव के लोग अपने अपने घर से आटे की बोरी लाने लगे, जिससे पिज्जा का बेस बना। लोगों ने अपनी अपनी गाय का दूध विष्णु को दिया, जिससे चीज़ बन गया। और सब्ज़ियाँ तो गाँव के खेतों में भरपूर थी। अभिनव ने अपने कॉन्टेक्ट से मीडिया वालों को बुला लिया था। मीडिया वाले गाँव आकर दुनिया का सबसे बड़ा पिज्जा बनाने का काम देख रहे थे और टीवी पर लाइव टेलीकास्ट कर रहे थे। तो आप लोग देख रहे हैं एक गाँव का सीधा साधा लड़का कैसे दुनिया का सबसे बड़ा पिज्जा बना रहा है। देखते रहिए हमारे साथ, ये पिज्जा बनकर तैयार होता है या नहीं। लगातार सात दिन मेहनत करने के बाद दुनिया का सबसे बड़ा पिज्जा बनकर तैयार हो गया। गाँव वाले खुशी से झूमने लगे और ये चीज़ टीवी पर टेलीकास्ट की गई। बड़े बड़े लोगों ने ये देखा और अभिनव के पास फ़ोन आ गया।
हेलो, तुम लोग अभी फ़ेमस हो गए हो। तुम लोग हर गाँव और शहर में हर मोड़ पर पिज्जा की दुकान खोल सकते हो। मैं इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हूँ।
अभिनव और विष्णु की खुशी आज सातवें आसमान पर थी। उन लोगों ने कुछ ही दिनों के अंदर हर गाँव और शहर के हर कोने में पिज्जा की दुकान खोल दी। पैसे हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता। एक महीने के अंदर विष्णु और अभिनव करोड़पति बन गए। पायल ने सबके सामने पैर पकड़कर माफ़ी मांगी। अभिनव और विष्णु बिज़नेस पार्टनर बन गए और खुशी खुशी पिज्जा बेचकर ज़िंदगी बिताने लगे। रामगढ़ गाँव में सुधा अपने बेटे के साथ बहुत ही खुशी से रह रही थी। सुधा को पिज्जा बहुत पसंद था। गौरव बेटा, आज मेरा पिज्जा खाने का बहुत मन कर रहा है। बाज़ार से जाकर मेरे लिए एक पिज्जा ले आ। ये सुनकर गौरव बोलता है,
अरे माँ, बुढ़ापे में पिज्जा भी कोई खाने की चीज़ है। ये सब बच्चों की खाने वाली चीज़ें होती हैं। तुम तो बस दाल रोटी खाओ और प्रभु के गुण गाओ।
अरे मन तो मन होता है, बुढ़िया हो गई तो क्या हुआ? बूढ़े लोगों का मन नहीं होता क्या?
अच्छा अच्छा ठीक है, ले आऊँगा पिज्जा तुम्हारे लिए। तुम तो गुस्सा हो गई। मैं तो बस मज़ाक कर रहा था।
गौरव अपनी माँ के लिए पिज्जा लेने चला जाता है। कुछ देर बाद गौरव पिज्जा लेकर आता है और दोनों मिलकर मज़े से पिज्जा खाते हैं। एक दिन गौरव अपने ऑफ़िस से घर आ रहा था, तभी रास्ते में उसे एक पिज्जा की शॉप दिखती है और वो सोचता है।
आज माँ के लिए पिज्जा ले जाता हूँ। इसे देखकर वो बहुत खुश हो जाएँगी।
इतना सोचने के बाद गौरव पिज्जा लेने चला जाता है और पिज्जा लेकर घर की तरफ़ निकल पड़ता है। तभी रास्ते में एक कार से उसका एक्सीडेंट हो जाता है। बहुत देर हो जाने पर जब गौरव घर नहीं पहुँचता तो उसकी माँ चिंता में उसे फ़ोन लगाती है, पर गौरव का फ़ोन नहीं लगता। कुछ समय बाद सुधा को एक अनजान नंबर से फ़ोन आता है और गौरव के मरने की खबर मिलती है। ये खबर सुनते ही सुधा के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है और वो फूट फूट कर रोने लगी और कहती है, हे भगवान, ये अचानक क्या हो गया? मेरे बुढ़ापे का इकलौता सहारा मेरा बेटा ही था, वो भी तूने छीन लिया। अब मैं किसके सहारे ज़िंदा रहूँगी? उसकी यह हालत देख पड़ोसी उसे सांत्वना देकर चले जाते हैं। सुधा अपने बेटे की चिता को जला देती है। अब वो बिल्कुल अकेली हो जाती है। वो गौरव की बातों को याद करके रोती रहती थी। बेटे के मर जाने के बाद सुधा के घर की हालत बिगड़ने लगी थी। उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं बचा था। वो खाने के लिए पड़ोसियों के घर मांगने जाती है और बोलती है, बेटा, मुझे कुछ खाने को दे दो, बहुत भूख लग रही है। अरे अम्मा, मैं तुम्हें खाना खाने को ज़रूर दे देती, पर अभी तो मेरे घर में खाना खत्म हो गया है, सबने खाना खा लिया। इतना कहकर वो औरत अपने घर का दरवाज़ा बंद कर देती है। कोई उसे खाने को नहीं देता, सभी बहाना बनाकर उसे वापस भेज देते। अपनी ऐसी हालत देख वो सोचती है, अगर मेरा बेटा आज ज़िंदा होता तो मेरी ये हालत कभी नहीं होती। वो सबकी मदद किया करता था, पर आज सब भूल गए हैं कि मेरे बेटे ने एक समय पर उनकी मदद की थी। आज उसकी माँ को मदद की ज़रूरत है, पर किसी ने भी मेरी मदद नहीं की। तभी वहाँ से एक औरत गुजरती है और सुधा को यूँ रोता देख पूछती है, क्या हुआ बहन, तुम रो क्यों रही हो? सुधा रोते रोते उस औरत को अपना सारा दुख बताती है। क्या बताऊँ बहन, मेरे बेटे के मरने के बाद मुझ बेसहारा का इस दुनिया में अब कोई नहीं है। अकेले मैं इस दुनिया में कैसे जीऊँगी? मेरे पास खाने के लिए पैसे नहीं है। सुधा की कहानी सुनने के बाद वो औरत सुधा से कहती है, ऐसे हिम्मत हारने से कुछ नहीं होगा। खाने के लिए कमाई का कोई ज़रिया ढूंढना ही पड़ेगा। आजकल तो खाने पीने की इतनी सारी चीज़ें आ गई हैं और उन्हें बनाना भी आसान हो गया है। जो भी तुम्हें पसंद हो, जो भी तुम्हें आता हो, उसे बनाकर बेचने लगो। इतना बोलकर वो औरत वहाँ से चली जाती है। सुधा अब सोचती है कि वो ऐसा क्या काम करे। अचानक उसे पिज्जा का ख्याल आता है और वो बोलती है, क्यों ना मैं पिज्जा बनाकर बेचूं, इससे कुछ पैसे भी घर में आ जाएँगे। सुधा के पास अपने कुछ जेवर रखे होते हैं। उन्हें बेचकर वो अपने घर के आगे पिज्जा का एक छोटा सा ठेला खोलती है और पिज्जा बनाकर बेचने लगती है। धीरे धीरे उसका बनाया पिज्जा पूरे गाँव में मशहूर हो जाता है और सुधा अब एक बड़ी दुकान खोल लेती है। धीरे धीरे उसकी दुकान बढ़िया चलने लगती है और वो अमीर बन जाती है। एक दिन उसकी दुकान पर एक छोटा बच्चा आता है और उससे खाना माँगता है।
अम्मा, मुझे कुछ खाने को मिलेगा क्या? मैं बहुत भूखा हूँ, मुझे भूख लग रही है।
बेटा, तुम्हारे माता पिता कहाँ हैं? तुम अकेले दुकान में क्यों घूम रहे हो?
अम्मा, मेरा नाम मोहन है, मैं एक अनाथ बच्चा हूँ। मेरे माता पिता अब इस दुनिया में नहीं है।
हाँ हाँ ज़रूर खाने को मिलेगा। तुम जो खाना चाहो वो खा सकते हो। तुम चिंता मत करो, आज से तुम्हारा ख्याल मैं रखूँगी। ये कहकर सुधा मोहन को गले लगा लेती है और अपने साथ अपने घर ले जाती है। उसे उस बच्चे में अपना बेटा मोहन दिखता है। वो उसका ख्याल अच्छी तरह रखती है। उसे स्कूल भेजती है और उसे पाल पोस कर बड़ा करती है।